Hello everyone, this is Madhu और आज हम लोग अपना one word substitution वाला टॉपिक आगे करने वाले हैं। तो देखिए, जो पिछली वीडियो आई थी उसमें हमने सिक्सटी तक कर लिया था, आज हम लोग सिक्सटी वन से स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पह-, आज का हमारा पहला वर्ड है बेनिफैक्टर। ठीक है, आज का प-, हमारा पहला वर्ड है बेनिफैक्टर। बेनिफैक्टर मतलब होता है धर्मोपकारी, ठीक है, जो धर्म से रिलेटेड कोई काम करे, जो दूसरों पे उपकार करे, ठीक है, डोनेशन दे, इस टाइप से। One who give financially help to a school और हॉस्पिटल। ओके, तो इसका मतलब होता है धर्मोपकारी, मतलब कोई धर्म से रिलेटेड कोई काम करे, दान वान करे, उसे बोलते हैं। ओके, बेनिफैक्टर। अब देखो इसको हम लोग कैसे याद करेंगे। अब यहाँ पे एक वर्ड है हमारा बै-, बैनी करके एक वर्ड है, ठीक है, तो इसको हम लोग बिन्नी से रिलेट कर लेंगे। समझ लीजिए बिन्नी किसी लड़की का नाम है, पहले हमने इसके पहले भी एक दो बार हम लोग रिलेट कर चुके हैं ऐसी। तो देखिए यहाँ पे आप रिलेट करिए, बिन्नी नाम की एक लड़की है, ठीक है, वो अपने गांव में रहती है और गांव में रह करके लोगों की बहुत सेवा करती है। उसे बहुत अच्छा लगता है लोगों की सेवा करना, मंदिर जाना और धर्म से रिलेटेड काम करने करना। लेकिन बिन्नी के कुछ दिनों में, बिन्नी बहुत ही एजुकेटेड थी, तो बिन्नी के कुछ दिनों में एक थोड़ा सा गांव से दूर एक शहर में बहुत अच्छी फैक्ट्री में उसकी जॉब लग जाती है, ठीक है, बिन्नी की जॉब एक फैक्ट्री में लग जाती। अब वो बहुत मिस करती है अपने गांव को, लेकिन वो क्या करती है, जैसे उसकी छुट्टी होती है, एक दो दिन की छुट्टी लेके वो हर हफ्ते वो आ जाया करती है, अपना धर्म, जो धर्म का वो काम करती है, जो लोगों को डोन-, डोनेशन देती है, ठीक है, तो लोगों की सेवा करने के लिए वो वहाँ से जैसे टाइम मिलता है वैसे चली आती है, ठीक है। बहुत मेहनत करती है, लेकिन अपना जो धर्म का कार्य है, जो लोगों की, अ, फाइनेंशियली हेल्प करना है, वो उसे नहीं छोड़ती है, ठीक है। फैक्ट्री में जॉब करने के बाद भी वो घर आके लोगों की सेवा किया करती है, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा वर्ड है, उसके बाद देखिए हमारा नेक्स्ट वर्ड है बिब्लियोफाइल। बिब्लियोफाइल का मतलब होता है पुस्तक प्रेमी, one who love and collect books, ठीक है, जिसे बुक्स से बहुत प्रेम हो, बुक्स पढ़ना, बुक को कलेक्ट करना बहुत अच्छा लगता है, उसे बोलते हैं बिब्लियोफाइल, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग एक, अ, पॉइंट नोट कर लीजिएगा, जो बिब्लियो वर्ड होता है, बिब्लियो एक रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है बुक, ठीक है। बिब्लियो जहाँ भी आएगा इसका मतलब है बुक से रिलेटेड कुछ होगा। आप ये नोट कर लीजिए, बिब्लियो मतलब होता है बुक, और फाइल जो वर्ड होता है, फाइल या फिर फाइल होता है, कहीं कहीं पे फीलिया भी होता है, ठीक है, फीलिया, फाइल या फीलिया, इसका मतलब होता है, ये भी एक रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है प्रेम, ठीक है, किसी चीज़ से लव होना। तो आप नोट कर लीजिए फीलिया, कुछ रूट वर्ड भी नोट कर लीजिए, फीलिया या फिर फाइल, ये क्या है, ये एक रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है लव, ठीक है। तो जहाँ पे भी फीलिया या फाइल टाइप का वर्ड आएगा इसका मतलब होता है प्रेम, बिब्लियो मतलब होता है बुक। तो आपको ऐसे याद हो जाएगा, बिब्लियो, बिब्लियो और फाइल का मतलब होता है पुस्तक प्रेमी, ठीक है। और एक और वर्ड होता है फोबिया, जहाँ भी फोबिया आता है इसका मतलब होता है डर, किसी चीज़ से डरना, ठीक है, फोबिया मतलब होता है डर, जैसे बोलते हैं ना हाइड्रोफोबिया, तो उसका मतलब पानी से डरने वाला व्यक्ति। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट वर्ड हमारा यहाँ पे, नेक्स्ट वर्ड है बिनाइल। ओके, बिनाइल का मतलब होता है द्विवर्षीय। द्विवर्षीय का मतलब होता है that which happen once in two year, दो साल में जो एक बार काम किया जाए उसे बोलते हैं द्विवर्षीय, ठीक है। जैसे दो साल में आपका कोई एग्जाम हुआ, एक एग्जाम हुआ तो उसे बोलेंगे द्विवर्षीय, ठीक है। अब देखो बिनाइल, यहाँ पे एक आप इसको तोड़ेंगे बिना, ठीक है, ऑयल। एक लड़की होती है जो बहुत ही फूडी होती है, उसको खाना पीना ऑयल की चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद होती हैं। तो उसकी माँ कहती है कि बेटा बिना ऑयल की चीज़ें खाया करो ताकि तुम्हारा फैट ना बढ़े। तो वो अपनी माँ से कहती है, माँ बिना ऑयल की चीज़ें तो मैं सिर्फ साल में एक, दो साल में एक बार खा सकती हूँ, बस इससे ज़्यादा मुझसे नहीं होगा, ठीक है। वो क्या कहती है कि बिना ऑयल की चीज़ें मैं दो साल में बस एक ही बार खा सकती हूँ, उससे ज़्यादा मुझसे नहीं होगा, ठीक है। तो बिन, तो यहाँ पे वर्ड था हमारा बिनाइल। बिनाइल मतलब बिन, बिनाइल मतलब होता है द्विवर्षी, और इसको हम लोगों ने ट्रिक से याद किया है बिना ऑयल, मतलब बिना ऑयल की जो है चीज़ें मैं दो साल में सिर्फ एक ही बार खा सकती हूँ, ओके। उसके बाद देखिए नेक्स्ट वर्ड। अच्छा, जो मेरे पास जो बुक है ना इस समय वो नई बुक है, मतलब दो हज़ार बीस की मेरे पास बुक है। मेरे पास जो एडिशन है 2020 का है, ये शायद उससे पुरानी बुक है। तो जो मेरे पास बुक है, आप लोग अगर आप लोगों के पास भी नई बुक होगी ना तो ये सिक्सटी फोर का जो नंबर है यहाँ पे एक वर्ड दिया गया है बाई एन बाई एनुअल एक वर्ड दिया गया है, ठीक है। इसका मतलब होता है साल में दो बार होना, ठीक है। और सिक्सटी फोर पे सिक्सटी फाइव पे ये वाला है बाई गैमी, तो अगर आपके में है तो आप याद कर लीजिएगा। बाई एनुअल मतलब होता है साल में दो बार, बोलते हैं ना एनुअल एग्जाम, तो एनुअल एग्जाम जो होते हैं एनुअल मतलब होता है साल में, और बाई जहाँ पे बाई आएगा बाई का मतलब होता है दो, ये भी इसका मतलब क्या होता है, बाई का मतलब दो, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे अगला एक वर्ड आया हमारा बाई गैमी, तो बाई का मतलब तो अभी जस्ट हमने याद किया कि बाई का मतलब दो होता है, और एक वर्ड यहाँ पे आया गैमी, तो गैमी भी एक रूट वर्ड है। ये किसका रूट वर्ड है, ये मैरिज का रूट वर्ड है, ठीक है। जहाँ पे भी गैमी आएगा आपको याद रखना है ये मैरिज से रिलेटेड है, ठीक है। बाई का मतलब होता है दो, गैमी का मतलब शादी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, दो विवाह की प्रथा, ठीक। मतलब किसी ने अगर दो विवाह किया है तो उसे हम क्या बोलेंगे, बाईगैमी बोलेंगे। डजेंट मैटर वो गर्ल है या बॉय, ठीक है, वो लड़का भी हो सकता है लड़की भी हो सकती है, लेकिन अगर किसी ने दो शादी करी है तो उसे हम बाईगैमी बोलेंगे, ठीक है। The custom of having two wives, ठीक है, टू वाइफ्स और टू हस्बैंड, ठीक है, तो किसी के टू वाइफ भी हो सकती हैं, टू, टू हस्बैंड भी हो सकते हैं, उसे हम क्या बोलेंगे, बाईगैमी, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखिए हमारा, नेक्स्ट वर्ड है बाई, नेक्स्ट वर्ड है बाईगॉट, ठीक है। बाईगॉट मतलब होता है कट्टर, one who is filled with narrow and narrow and prejudice opinion, ठीक है, जो बहुत ही कट्टर हो, अपने अपने जो ओपिनियन को लेके बहुत कट्टर हो कि नहीं यही सच है मैं यही करूँगा, ठीक है, जो बहुत कट्टर टाइप के लोग होते हैं उन्हें तो आप ऐसे ही याद कर सकते हैं बाई गॉड। तो आप बाई गॉड को बिग गॉड से याद कर सकते हैं, बिग गॉड, ठीक है। मतलब कुछ लोग, आपने कुछ मूवीज़ देखी होगी जिसमें कोई एक वो होता है, कोई विलन होता है तो वो कहता है मैं ही गॉड हूँ, मैं ही क्या हूँ तुम्हारे जहाँ पे तुम लोग रहते हो इस जगह का मैं ही सबसे बड़ा गॉड हूँ, बिग गॉड हूँ, मैं इतना कट्टर हूँ। और अगर, अगर जो लोग उनकी बात नहीं मानते हैं ना तो वो लोग वो इतने कट्टर होते हैं विलन कि उनको मरवा देते हैं, ठीक है, उनका सर कटवा दिया, कुछ भी कर दिया, ठीक है। तो वो आ, तो नहीं, इसे हम क्या याद कर, इसे कैसे याद करेंगे, बाई गॉड को बिग गॉड से याद करेंगे, बिग गॉड। कुछ लोग क्या कहते हैं अपने आप को कि मैं बहुत बड़ा बिग गॉड हूँ, ठीक है, मैं बहुत ही कट्टर हूँ, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो जो है तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, इस टाइप से दूसरों को धमकाते हैं। ओके, तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा, नेक्स्ट वर्ड है बाईलिंगुअल। आपने बहुत सारी बुक्स में बहुत सारे लोगों से सुना होगा कि मैं बाईलिंगुअल पढ़ाऊंगा आपको, कि हिंदी भी पढ़ाऊंगा, इंग्लिश भी पढ़ाऊंगा, इंग्लिश में भी बताऊंगा, हिंदी में भी बताऊंगा। तो इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम वालों को मतलब किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो बाईलिंगुअल एक वर्ड होता है, इसका मतलब होता है द्विभाषी, ठीक है। बाई का मतलब जस्ट अभी हमने देखा था, बाई का मतलब क्या होता है, दो होता है, और लिंगुअल को आप लैंग्वेज से रिलेट कर सकते हैं, लैंग्वेज मतलब भाषा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा हमारा द्विभाषी, one who can speak two language, ठीक है। जो अगर कोई व्यक्ति दो भाषा बोल सकता है उसे हम क्या बोलेंगे, बाईलिंगुअल बोलेंगे, ठीक है। तो बाई और लिंगुअल को हम लैंग्वेज से रिलेट कर लेंगे, बाई लैंग्वेज, ठीक है। आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए, बहुत ही ईजी, बहुत ही अच्छा सा शब्द है, ये है बायोग्राफी। तो बायोग्राफी का मतलब होता है जीवनी, ठीक है। ये हमने अभी जस्ट शायद पिछली वीडियो में ना इसको, इसके बारे में पढ़ा भी था। तो बायोग्राफी का मतलब होता है कि जीवनी, the life history of a man written by someone else, ठीक है। अगर कोई एक व्यक्ति है उसके लाइफ हिस्ट्री के बारे में अगर कोई और लिखता है, ठीक है, कोई अदर व्यक्ति लिखता है तो उसे हम बोलते हैं जीवनी, ठीक है। एक वर्ड आता है ऑटोबायोग्राफी, तो ऑटो का मतलब होता है स्वयं, ठीक है। अगर अपने, अपने जीवन के बारे में हम खुद लिख रहे हैं तो उसे हम बोलेंगे आत्मकथा, मतलब ऑटोबायोग्राफी। अगर हमारे बारे में कोई दूसरा लिख रहा है तो उसे हम बोलेंगे बायोग्राफी, मतलब जीवनी। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा बाइब्ड। देखिए ये कुछ इजी इजी से वर्ड्स हैं जो आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे, इसके लिए कोई ट्रिक की ज़रूरत नहीं है। जिसके लिए ट्रिक की ज़रूरत होगी उसके लिए मैं ज़रूर बनवाऊंगी, ठीक है। अब देखिए ये वाला वर्ड है, इसके लिए ट्रिक की ज़रूरत है, बाइब्ड एक वर्ड है, इसका मतलब होता है दो पाया। बाई मतलब क्या होता है, दो, ठीक है, तो दो पाया, animal, animal with two feet, ठीक है, दो, दो पाया। अब देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है बाई, बाई मतलब होता है दो, और पेड एक वर्ड आ रहा है, पेड, वैसे तो पाइड होता है लेकिन अगर तोड़ के पढ़ेंगे तो पेड आ रहा है, तो पेड को आप पैर से रिलेट कर सकते हैं, बाई पैर मतलब जिसके दो पैर हों, दो पाया, ठीक है, दो पाया, आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा ब्लेस्फीमी। ब्लेस्फीमी का मतलब होता है ईश्वर के खिलाफ बोलना। तो यहाँ पे है स्पीकिंग इरिवरेंटली अबाउट गॉड और सेक्रेड थिंग, ठीक है। मतलब इरिवरेंटली का मतलब होता है बहुत ही इंसल्टिंग वे में बोलना, बहुत ही अनादर भाव से बोलना कुछ, ठीक है। तो आप ईश्वर के खिलाफ कुछ बोल रहे हो, बहुत ही गलत सलत बोल रहे हो, उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम बोलेंगे ब्लेस्फी, ब्लेस्फीमी, ठीक है, ब्लेस्फीमी उसे बोलेंगे। ओके, ब्लेस्फीमी बोलेंगे अगर आप ईश्वर के खिलाफ बहुत गलत सलत बोल रहे हैं, ठीक है। तो अब देखो इसको हम लोग ऐसे ट्रिक से याद करेंगे, ब्लेस एक वर्ड आ रहा है, इसको हम ब्लेम से रिलेट करेंगे, ब्लेम, ठीक है। सब लोग किसी पे ब्लेम लगा देते हैं ना, तो ब्लेम लगाना, ब्लेम का मतलब होता है कि बोलते हैं ना ब्लेम लगा रहे हो तुम मेरे ऊपर, मतलब कुछ ब्लेम और मी, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं ब्लेम और मी कि एक गांव में क्या होता है, एक लोग एक कुछ ऐसे आंधी वांधी आता है, एक लोगों का घर जो है गिर जाता है, ठीक है। तो वो गांव वालों पे ब्लेम लगाते हैं, कहते हैं कि तुम तुम लोगों की वजह से जो है मेरा घर टूट गया, ये वो बहुत ज़्यादा अनाप शनाप बोलते हैं, ठीक है। तो गाँव वाले कुछ भी नहीं कहते हैं। उसके बाद क्या कहते हैं, उसके बाद कहते हैं नहीं तुम लोगों को कोई गलती नहीं है, सब ईश्वर की गलती, उन ईश्वर ने जो है आंधी चलाई, उन्होंने ये आपदा लाई कि मेरा घर गिर गया, ठीक है। तो गाँव वाले कहते हैं कि अजीब व्यक्ति हो तुम, पहले तो तुम लोग तुम हम लोगों पर ब्लेम लगा रहे थे, हम मतलब मी मतलब मेरे ऊपर ब्लेम लगा रहे थे। गांव का एक व्यक्ति बोलता है कि पहले तुम मेरे ऊपर ब्लेम लगा रहे थे, अब तुम गॉड पे ब्लेम लगा रहे हो, गॉड को अनाप शनाप बोल रहे हो, ये बहुत बुरी बात है, ठीक है। वो क्या कहता है कि ब्लेम लगा रहे हो तुम किस पे, मेरे ऊपर, और उसके बाद तुम गॉड पे भी ब्लेम लगा रहे हो, गॉड को भी अनाप शनाप कह रहे हो, ये बहुत गलत बात है, ओके। तो इसको ऐसे रिलेट करके हम बहुत ही आसानी से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट वर्ड है ब्लिश। ब्लिश का मतलब होता है, ब्लिस का मतलब होता है चरम सुख, ठीक है। चरम सुख मतलब होता है परफेक्ट हैप्पीनेस, मतलब जिससे कुछ और नहीं चाहिए, ठीक है। तो ब्लिश को हम लोग ब्लेस से रिलेट कर सकते हैं। जैसे हम लोग बोलते हैं ना गॉड ब्लेस you, bless मतलब किसी को आशीर्वाद देना, ठीक है। आप ऐसे रिलेट करिए कि आप जो है कहीं जा रहे हैं, ठीक है, रास्ते में क्या हो गया, रास्ते में कोई कुछ आपसे मांग रहा है, ठीक है। बहुत लोग होते हैं ना जो कुछ नहीं कर पाते हैं, ठीक है, जैसे किसी कोई प्रॉब्लम है तो उसको भूख लगी, आपने खाना खिला दिया, ठीक है। तो उसने क्या किया, उसने आपको ब्लेस किया कि बेटा जाओ तुम बहुत खुश रहोगे, तुम बहुत तरक्की करोगे। तो अगर ऐसे कोई आपको आशीर्वाद देता है तो आपको क्या लगता है उस समय, उस समय लगता है कि हमें चरम सुख प्राप्त हो गया, मतलब बहुत खुशी होती है अगर कोई आपको ब्लेस करता है, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं, ओके। नेक्स्ट, उसके बाद देखिए नेक्स्ट वर्ड है बोहेमियन। बोहेमियन का मतलब होता है स्वेच्छाचारी, one who does not follow follow the usual norms of social life, ठीक है। ऐसा व्यक्ति जो सोशल लाइफ में मतलब जो हमारे समाज में हो रहा है, जो भी रूल रेगुलेशंस है, उससे उसको ज़्यादा मतलब नहीं है, जो अप, जो कहता है कि मैं अपने अकॉर्डिंग काम करूँगा, जो मुझे अच्छा लगेगा मैं वो काम करूँगा, मुझे समाज से कोई लेना देना नहीं, ठीक है, उसे हम बोलेंगे स्वेच्छाचारी, ठीक है, जो अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग काम करे। तो देखो इसको हम ऐसे याद कर सकते हैं, वो यहाँ पे वो वर्ड आ रहा है, वो वर्ड आ रहा है, उसको हम वो से रिलेट कर सकते हैं। वो मतलब होता है जैसे हम किसी को आ, कुछ किसी की तरफ इशारा करते हुए, किसी को इंडिकेट करते हुए कुछ कहते हैं तो बोलते हैं ना वो व्यक्ति, तो ये वाला वो, वो और ही वाला, ये ही ही वाला नहीं, ये ही मतलब है जैसे हम लोग बोलते हैं ना वही व्यक्ति है सिर्फ, तो ही मतलब ये हिंदी वाला ही, ठीक है। और मैन, वो ही मैन, मैन मतलब व्यक्ति, मतलब ठीक है, मन मतलब मैन मतलब मैन आदमी, ठीक है। तो देखो इसको हमने ऐसे रिलेट किया है, ट्रिक बनाई है कि वो ही मैन, ठीक है। अब देखो समाज एक आप रिलेट कर लीजिए, एक छोटा सा कस्बा होता है, उसमें जितने भी लोग होते हैं सारे समाज के रूल रेगुलेशन मानते हैं, मतलब कुछ भी काम करने से पहले सोचते हैं कि समाज क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे, लोगों का रिएक्शन क्या होगा। लेकिन वहाँ पे एक ऐसा आदमी, एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसको लोगों से कोई पड़ी नहीं होती, ठीक है। तो सारे लोग क्या करते हैं, गांव के जो लोग होते हैं ना, वो जो गांव के जो नई पीढ़ियाँ होती है, जो नई जनरेशन होती है, वो अपने पेरेंट्स को एग्जाम्पल दे के कहते हैं कि वो ही गांव में एक मैन है जो स्वेच्छाचारी, सिर्फ वही एक गांव में मैन है जो स्वेच्छाचारी है, जिसको समाज से कोई मतलब नहीं है, जो अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग काम करता है, ठीक है। आप लोगों को भी ऐसा बनना चाहिए, ठीक है। जो नई जनरेशन होती है अपने पेरेंट्स को ऐसा बताती है कि हाँ आप लोग समाज से ज़्यादा वो नहीं करिए कि समाज के अकॉर्डिंग हर चीज़ करनी है, थोड़ा समाज से बाहर निकलो, ठीक है। तो वो जो बच्चे होते हैं अपने पेरेंट्स को उसका एग्जाम्पल दे करके समझाते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा बुक वॉर्म या फिर बिब्लियो, बिब्लियोफिलिक। ये हमने अभी याद किया था बिब्लियोफिलिक, हमने उसके पहले याद किया था बिब्लियो, बिब्लियोफाइल। तो बिब्लियोफाइल और बिब्लियोफिलिक एक ही वर्ड है, क्योंकि बिब्लियो मतलब क्या होता है, बुक और फिलिक और फाइल दोनों का मतलब ही होता है प्रेम, ठीक है। और बुक वॉर्म, देखो बुक मतलब होता है किताब, वॉर्म मतलब होता है कीड़ा, ठीक है। तो बुक वॉर्म मतलब क्या हो गया, किताबी कीड़ा, ठीक है, जिससे जो किसी किताबों में बहुत इंटरेस्ट है, बहुत पढ़ना लिखने में इंटरेस्ट है, ठीक है। One who interested in reading वो reading books and nothing else, ठीक है, जैसे बुक पढ़ने के अलावा, बुकों के अलावा किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, ठीक है, नथिंग एल्स, और, और चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं है, उसे हम बोलेंगे किताबी कीड़ा। तो ये वर्ड आपको ऐसे ही याद हो जाएगा, ठीक है। आप इसको तोड़ तोड़ के याद करिए, बिब्लियो मतलब बुक, फिलिक मतलब प्रेम, ठीक है, जिससे किताबों से बहुत प्रेम है, या फिर बुक मतलब किताब, वो मतलब कीड़ा, जिससे जो किताबी कीड़ा है, ठीक है। आप, आप लोग भी, आपके बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे जिनको आप लोग बोलते होंगे ना कि देखो किताबी कीड़ा है, दिन में किताब में घुसा रहता है, ठीक है। तो इस टाइप से इसको हम रिलेट करके बहुत ही आसानी से याद कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा बूरिश। बूरिश का मतलब होता है गंवार, ठीक है, person who is rough and ill manner, ठीक है, जिसके अंदर जो बहुत ही, जिसके अंदर कोई अच्छे मैनर नहीं है, ठीक है, जो बहुत ही अभद्र भाषा में बात करता है इस टाइप से, जो जिसके अंदर मैनर नहीं है, इल मैनर्ड है, ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे, गंवार बोलेंगे, ठीक है, बूरिश बोलेंगे। ओके, अब देखो इसको हम लोग कैसे याद करेंगे। आप ऐसे याद करिए कि गांव की एक लड़की होती है जो शहर में एडमिशन लेती है, ठीक है, शहर में एडमिशन लेती है, शहर में पढ़ने के लिए आती है, ठीक है। लेकिन क्या होता है वो जब देखो जब एडमिशन स्टार्ट होते हैं ना, तो जुलाई, पहले जुलाई उलाई में न्यू सेशन स्टार्ट होता था, अब तो अप्रैल से स्टार्ट हो जाता है, लेकिन कॉलेज में अभी भी जुलाई उलाई से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो जुलाई में क्या होता है, बारिश होती है, तो आप ऐसे बारिश, इसको बारिश को बारिश से रिलेट करिए, ठीक है। बारिश की गाँव के लोग होते हैं उनको बारिश में भीगना बहुत अच्छा लगता है, शहरों में लोग सड़कों पर बारिश में खड़े होकर नहीं नाचते हैं, गाँव में सब नॉर्मल है, ठीक है। तो अब वो लड़की गांव से आती है, ठीक है, बारिश होने लगती है तो क्या करती है, अपना बैग वैग रख के वहाँ पर डांस करने लगती है, ठीक है। तो वहाँ के जो लोग होते हैं, जो स्कूल कॉलेज, जो कॉलेज के लोग होते हैं, वो कहते हैं कि देखो कैसी गंवार लड़की बारिश में नाच रही है, ठीक है। तो वो लोग ऐसे उसे कहने लगते हैं, ठीक है। तो आप इसको रिलेट करके बुरिश को बारिश से रिलेट करके याद कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वर्ड है हमारा बॉटनी। बॉटनी का मतलब होता है वनस्पति विज्ञान, the science of vegetable life, ठीक है। तो बॉटनी आई थिंक याद करवाने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि बॉटनी आप सबने पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी होगी तो बॉटनी का नाम सुना है। आ, तो ये बॉटनी आप ऐसे याद कर लेंगे। बॉटनी का मतलब होता है वनस्पति विज्ञान, जूलॉजी का मतलब होता है जंतु विज्ञान, ठीक है। तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है ब्रिटल। ब्रिटल मतलब होता है भंगुर। भंगुर का मतलब होता है जो बहुत ही इजीली टूट जाए, ठीक है। A thing which can be easily broken, ठीक है, जो बहुत ही इजीली टूट जाए। अब देखो ब्रिटल को हम लोग रिलेट कर सकते हैं बॉटल से, ठीक है। बॉटल, बॉटल भी कैसी बॉटल, कांच की बॉटल, ठीक है। कौन सी बॉटल, कांच की बॉटल, ठीक है। आप ऐसे रिलेट करिए ब्रिटल बॉटल, ठीक है। अगर आपके पास कोई कांच की बॉटल होगी, ठीक है, तो वो कैसी भी बॉटल हो, कैसी भी मोटी हो, मजबूत बनी हो, ठीक है, लेकिन अगर वो जैसे गिरी वैसे वो क्या होगी, बहुत ही ईजिली ब्रोकन हो जाएगी, बहुत ही ईजिली टूट जाएगी, ठीक है। तो ब्रिटल मतलब बॉटल, कांच की बॉटल बहुत ईजिली टूट जाएगी। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड हमारा ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी मतलब होता है नौकरशाही। A government by the officials. Officials का मतलब होता है, ऑफिशियल्स का मतलब होता है अधिकारी, ठीक है। ऐसी गवर्नमेंट जो अधिकारियों के द्वारा चलाई जाती है उसे बोलते हैं क्या, नौकरशाही, ठीक है। तो देखो क्रेशी जहाँ पे एक वर्ड आएगा, आप ये भी रूट वर्ड आपको याद करना है कि क्रेशी जहाँ आएगा, क्रेशी का मतलब होता है गवर्नमेंट, ठीक है। क्रेसी जहाँ आएगा इसका मतलब है गवर्नमेंट से रिलेटेड है कुछ भी, क्रेसी, ठीक है। और आपके में जब एग्जाम्पल आएंगे देखिएगा सारे एग्जाम्पल क्रेसी से ही रिलेटेड होंगे, क्योंकि कंफ्यूज करने के लिए वो ऐसे ही वर्ड्स ही देते हैं, ठीक है। और ब्यूरो का मतलब होता है, ब्यूरो का मतलब होता है कि जहाँ पे कोई, कोई सेंटर या फिर कोई केंद्र टाइप का, ठीक है। तो ब्यूरोक्रेसी का मतलब हो जाएगा नौकरशाही, जहाँ पे क्या होता है, जहाँ पे आ, सारे आ, जो मतलब सब लोग होते, जो भी लोग होते हैं, जो गवर्नमेंट चलाते हैं, क्या होते हैं, गवर्नमेंट के एक टाइप से जो आ, लोग होते हैं ना, जो पीपल होते हैं, जो जनता होती है, उसके नौकरी होते हैं। तो नौकरशाही, ब्यूरोक्रेसी मतलब होता है नौकरशाही। ऐसी गवर्नमेंट जो ऑफिशियल्स के द्वारा, जो अधिकारियों के द्वारा चलाई जाती है, उसे हम बोलते हैं नौकरशाही। तो ब्यूरो और क्रेशी से आप रिलेट करके याद कर लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा कैबरेट। कैबरेट का मतलब होता है कैबरे नृत्य, ठीक है। A series of cabaret dance act at a night club. जो नाइट क्लब मतलब क्लब में नाइट में जो डांस होता है, या फिर उसे क्या बोलते हैं, उसे कैबरे डांस बोलते हैं, ठीक है। कैबरे डांस एक टाइप का डांस है। तो देखो इसको हम लोग कैबरे, कैबरे नृत्य को हम लोग ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं, कैबरे को कोबरे से रिलेट करके याद कर सकते हैं कि देखिए आजकल क्या होता है, जैसे कि कोई डीजे वीजे लगता है तो लोग क्या करते हैं, नागिन डांस करने लगते हैं, ठीक है, नागिन डांस करने लगते हैं। तो अगर आपको आपका कोई फ्रेंड है, ठीक है, वो नागिन डांस कर रहा है, अगर आपको उसे चिढ़ाना है तो आप क्या बोलोगे कि क्या कोबरे की तरह डांस करोगे, क्या कोबरे की तरह डांस करोगे, तो कैबरे कोबरे, क्या कोबरे की तरह डांस कर रहे हो, तो कोबरे की तरह डांस कर रहे हो मतलब कौन सा डांस, कैबरे नृत्य। ओके, आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट वर्ड है कैबी या फिर कैब ड्राइवर। तो इसका मतलब होता है टैक्सी चालक, a driver of a taxi cab, ठीक है। तो क्या इसको हम कैब से रिलेट कर सकते हैं, जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि कैब बुक कर लो, कैब से चले जाना, ठीक है। तो कैब ड्राइवर नॉर्मल वर्ड है, ठीक है, ये आपको याद हो जाएगा, कैब ड्राइवर मतलब टैक्सी चालक। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा कैकोफोनी। कैकोफोनी मतलब होता है श्रुति कटुत्व या फिर हार्श साउंड, ठीक है। बहुत इसे बोलते हैं कोलाहल भी बोलते हैं। कोलाहल मतलब बहुत ज़्यादा शोर शराबा, बहुत ही हार्श साउंड, ठीक है। अब देखो यहाँ पे वर्ड, एक वर्ड आया, रूट वर्ड आया फोनी। जितने रूट वर्ड मैं बता रही हूँ आपको नोट करना है, क्योंकि ये रूट वर्ड यहीं पे थोड़ी मिलेगा, क्योंकि एक रूट वर्ड से बहुत सारे वर्ड्स बनते हैं, इसलिए ये आपको बहुत जगह मिलेगा तो आपके काम आएगा। तो फोनी मतलब होता है साउंड, ठीक है। आपको याद रखना जहाँ पे फोनी वर्ड आएगा, फोनी का मतलब होता है साउंड, ठीक है। और कैको का मतलब होता है बहुत ही हार्ड साउंड, बहुत ही गंदा साउंड, बहुत ही तेज साउंड, ठीक है, जो आपको अच्छा ना लगे, अगली, ठीक है। तो कैको मतलब होता है बहुत ही हार्श, ठीक है, बहुत जो आपके कानों को बहुत इरिटेट कर दे, ठीक है। तो आप याद कर सकते हैं कैको और फोनी मतलब होता है बहुत ही कोलाहल वाला साउंड, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि कैको नाम का एक लड़का था, ठीक है। ये हमने जो वाक्य पढ़े थे ना उसमें ये आया था कैकोफोनी, वहाँ पे हमने इसी ट्रिक से याद किया था। कैको नाम का एक लड़का होता है जो फ़ोन पे अपने फ्रेंड से बात कर रहा होता है, ठीक है, फ़ोन पे अपने फ्रेंड से बात कर रहा होता और उसके घर में मतलब उसकी जॉइंट फैमिली होती है तो घर में बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो जब वो फ़ोन पे बात कर रहा होता है तो बच्चे इतना कोलाहल करने लगते हैं कि बहुत इरिटेट हो जाता है, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा कोलाहल, बहुत ज़्यादा हार्श साउंड करने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है कैजुअल। इसको भी हमने पहले याद किया था कैजुअल। इसका मतलब होता है खुशामद करना, परसुएड बाय फ्लैटरिंग। फ्लैटरिंग का मतलब होता है चापलूसी और परसुएड मतलब भी होता है खुशामद करना, ठीक है, किसी से गिड़गिड़ाना, खुशामद करना, ठीक है। तो इसको हमने याद किया था कैजुअल को हमने याद किया था काजोल से। काजोल जो एक्ट्रेस हैं, तो इसको हमने याद किया था कि काजोल क्या है, बहुत बड़ी एक्टर है, ठीक है। काजोल के सामने जो डायरेक्टर्स होते हैं वो ऐड करने के लिए वो कहते हैं कि हमारा ऐड कर दो, इसके लिए वो काजोल से खुशामद करते हैं कि हमारा ऐड कर दो, ठीक है, ऐड कर दो। तो काजोल क्या कहती है, आज मेरे पास टाइम नहीं है, परसों आपका ऐड कर दूंगी, ठीक है, तो मैं आपका ऐड परसों कर दूंगी। तो कैजोल का, तो इसको, इसको हम ऐसे याद करेंगे, कैजोल मतलब काजोल, काजोल से क्या कहते हैं, मेरा ऐड कर दो, तो वो कहती है परसों ऐड कर दूंगी, ठीक है। उनके सामने गिड़गिड़ाते हैं, खुशामद करते हैं कि मेरा ऐड कर दो, ठीक है। तो काजोल मतलब, कैजोल मतलब खुशामद करना, ओके। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा कैलीग्राफी। कैलीग्राफी मतलब होता है सुलेखन, art of beautiful hand writing. ये आपने पहले भी सुना होगा। ग्राफी का मतलब होता है, ग्राफी जहाँ आएगा वहाँ इसका मतलब होता है कुछ भी लिखने से रिलेटेड है, ठीक है, लिखने से या ग्राफ से रिलेटेड है, ठीक है, कैलीग्राफी। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक वर्ड आया है कैली। कैली का मतलब होता है सुंदर, ठीक है, और ग्राफी का मतलब होता है लिखना, ठीक है, तो इसका मतलब हो जाएगा सुलेखन, सुंदर सुंदर लिखना, अच्छा लिखना, ठीक है। कैलीग्राफी आप ऐसे रिलेट करके याद कर लीजिए, और ये बहुत ही कॉमन वर्ड है, आता है, इसलिए याद जरूर कर लीजिए। कैलीग्राफी मतलब सुंदर लिखना, ठीक है। और उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा कैनी, कैनिबल। कैनिबल मतलब होता है नरभक्षी। नरभक्षी मतलब one the man who can eat human flesh, ठीक है, जो अपनी प्रजाति को ही खा ले, ठीक है, अगर ह्यूमन है तो ह्यूमन को ही खा ले, अपनी प्रजाति को खा डाले, उसे बोलते हैं कैनिबल, ठीक है।
तो आप इसको ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं कैन और एबल, ठीक है। कैन मतलब क्या होता है, सकता है के लिए हम कैन लगाते हैं ना, कैन और एबल, ठीक है। तो आपने जब सुना कैनिबल लोगों के बारे में तो आपने क्या किया, आपने अपने आसपास अपने फ्रेंड्स में डिस्कस, डिस्कस करने लगे कि कैन एबल, क्या ऐसा संभव है। एबल मतलब क्या होता है, क्या ऐसा है, संभव है मतलब ऐसा योगी, ठीक है। एबल मतलब क्या होता है, योगी। तो आपने क्या कहा कि क्या ऐसा संभव है कि मतलब क्या ऐसा हो सकता है कि कोई ऐसा भी व्यक्ति होगा, ऐसा योग्य व्यक्ति होगा। जैसे हम लोग किसी को ज़्यादा अगर कोई आ, कुछ ऐसे काम करता है, कोई अच्छे काम नहीं करता, तो हम लोग कभी-कभी मजाक में बोल देते हैं ना कि हाँ ये तुम बहुत महान हो, तुम बहुत योग्य हो, ठीक है। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि क्या ऐसा हो सकता है कि कोई इतना योग्य इंसान है कि जो, जो अपनी प्रजाति को खा सकता है, ठीक है। तो कैनिबल को कैन एबल से आप रिलेट करके याद कर सकते हैं। इसका मतलब होता है नरभक्षी या फिर जो अपनी प्रजाति का भक्षण कर ले, ठीक है, मतलब मनुष्य को ही खा ले, तो उसे बोलते हैं कैनिबल। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड भी सेम ही है, कैनिबल ही है। कैनिबल इसका मतलब भी होता है नरभक्षक या राक्षस, ठीक है, one who eat human flesh, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, राक्षस, कैनिबल। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा कैपसाइज। कैपसाइज का मतलब होता है, कैपसाइज का मतलब होता है पलटना, ठीक है, ओवर टर्न इन वाटर, वैसे नाव पानी में जा रही है और पलट गई, उसे बोलते हैं कैपसाइज, ठीक है। या तो फिर आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं, पलटना को आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि आप कहीं शोरूम मॉल में गए हैं तो आपने क्या किया, आप एक कैब खरीद रहे हैं, ठीक है, और आपके साथ में मम्मी है, तो मम्मी क्या करती है, मम्मी अगर कोई भी चीज़ हम लोग खरीदते हैं तो मम्मी कहती है इसको अच्छे से देख लो कि घर जाके फिर से ना रिटर्न करने आनी पड़ी, ठीक है। तो, तो आप, आपकी मम्मी क्या कहती है, कैब का साइज़ देख लो, उलट पुलट के देख लो, तो आप क्या करते हैं उसको पीछे करके पलट के लगा के देखने लगते हैं कि हाँ ये सही है कि नहीं। तो कैप साइज मतलब पलटना। ओके, नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है हमारा कार्निवल। कार्निवल नहीं, कार्निवल नहीं है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा कार्नेज। कार्नेज का मतलब होता है हत्याकांड, ठीक है, killing of large number of people, ठीक है, कार्नेज मतलब हत्याकांड, ठीक है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कारण, यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है कार्नर, का, कारण, कारण मतलब होता है कारण है हिंदी वाला रीजन, ठीक है, और प्लस एज, ठीक है, कारण प्लस एज से आप रिलेट करके याद कर सकते हैं, ठीक है। एक जगह जो है ऐसी कुछ लड़ाई हुई आपस में और लोग आप लोग एक दूसरे को मारने लगे, ठीक है। तो जो भी जो भी आ रहे थे ना, जो जैसे जो पहले से व्यक्ति मौजूद थे उनको तो पता है कि यहाँ पे लड़ाई हुई इसलिए मारपीट हो रही, ठीक है। जो नए नए व्यक्ति वहाँ से रास्ता है तो वहाँ से सब हर व्यक्ति गुजर रहा है वो उसको भी मार रहे हैं, ठीक है। तो वो व्यक्ति क्या कह रहे हैं कि कारण तो बताओ तुम लोग क्यों यहाँ पे लड़ाई झगड़ा कर रहे हो, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि ये इतना बड़ा हत्याकांड हो गया, मतलब इतने लोगों को जान से मार दिया गया, इसका कारण क्या था, और ये भी नहीं देखा गया कि किस एज के एज ग्रुप के लोगों को हम मार रहे हैं, छोटे बच्चों को भी मार दिया, बूढ़ों को भी मार दिया, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं कारण प्लस एज, इसका मतलब क्या होता है हत्याकांड, मतलब हत्याकांड कर दिया बिना किसी कोई कारण बताए, और जो छोटे बच्चे थे, जो कम उम्र के लोग थे या बहुत ही एजेड लोग थे उनको भी मार दिया गया, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड देखिए, कार्नेज हो गया, उसके बाद है कार्नी, कार्निवल। कार्निवल का मतलब होता है कि मनोरंजक मेला, ठीक है। Public merry making making and feasting. Feasting का मतलब होता है मनोरंजन या फिर आनंद, ठीक है। तो इसका मतलब होता है मनोरंजक मेला, ठीक है। जब भी कोई इंटरटेनमेंट वाली, जैसे हम मेले वेले में जाते हैं ना तो मन, मनोरंजन करते हैं, तो मनोरंजक मेला हो गया, ठीक है। कार्नी कार्निवल, ठीक है। अब आप इसको ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि आपके गांव, गांव के, गांव में जो लोग रहते हैं ना, वहाँ देखिए गांव में जैसे कोई फेस्टिवल हो, जैसे अमावस्या हुई तो उस दिन मेला लगता है, ठीक है। तो वहाँ रोज़ तो मेला नहीं लगता है, जब कभी-कभी मेला लगता है लोग बहुत एक्साइटेड होते हैं, हाँ क्या मेला देखने जाना है, ठीक है। तो अब एक ऐसे ही गाँव में एक मेला लगा, ठीक है, आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं, मेला लगा, ठीक है। तो वहाँ पे एक घर में जो है उनकी, उनकी कार थी, तो उन लोगों ने डिसाइड किया चलो कार में बैठ के हम लोग क्या करेंगे, सब लोग मेला देखने जाएंगे, कार में बैठ के जाएंगे। तो उनके पापा ने क्या बोला कि कार तो है नहीं बेटा, कार नहीं है, कार नहीं है, कार तो हमने किसी को दे दी, कोई लेके गया। तो बच्चों ने कहा कि ठीक है कार नहीं है तो क्या करेंगे, तो कार नहीं है तो हम लोग बैल से जाएंगे, बैल मतलब बैलगाड़ी। उन्होंने कहा क्या कार नहीं तो कोई बात नहीं, हम लोग बैलगाड़ी से ही जाएंगे, पर मेला देखने ज़रूर जाएंगे, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं, कार्निवल मतलब होता है मनोरंजक मेला, ठीक है, तो मनोरंजन मेला, ठीक है। तो उन्होंने क्या कहा, कार नहीं है तो कोई बात नहीं, हम लोग बैलगाड़ी से जाएंगे, पर मेला देखने जाएंगे ज़रूर, ठीक है, कि गांव में बैलगाड़ियाँ भी चलती हैं, अभी नॉर्मली बहुत जगह नहीं चलती लेकिन बहुत जगह चलती भी हैं, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हो गया हमारा कैटोग्राफर, ठीक है। कैटोग्राफर मतलब होता है मानचित्रकार। इसका मतलब होता है one person who draw, who draws map and charts, ठीक है। जो मैप और चार्ट ड्रॉ करता है उसे हम बोलते हैं मानचित्रकार, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दो वर्ड आए हैं, एक है कैटोग्राफर, एक है कैटोग्राफी। तो कैटो का मतलब है जहाँ पे कार्टो या फिर कैटो, इसको इसको कार्टो ही बोलते हैं, ठीक है। आर, आर का साउंड बहुत कम रहता है या तो फिर नहीं रहता, ठीक है। जो कैटो है, कैटो का मतलब होता है, ये एक रूट वर्ड है इसका, ये मतलब मैप से रिलेटेड है, ठीक है। जहाँ पे कैटो आएगा इसका मतलब होता है मैप, ओके। और जो ग्राफर है, ग्राफर का मतलब, ग्राफी का मतलब होता है कि ड्रॉ करना, किस कुछ लिखना या ड्रॉ करना, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं कि कार्टोग्राफर मतलब मैप बनाने वाला, ठीक है। तो मानचित्रकार या फिर जहाँ पे ग्राफर आएगा वहाँ पर हो जाएगा बनाने वाला, और जहाँ पे ग्राफी आएगा, ठीक है, ग्राफी जहाँ आएगा वहाँ पे हो जाएगा कला, ठीक है, मतलब मानचित्र कला, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं कैटोग्राफर और कैटोग्राफी, ठीक है। कैटोग्राफर जहाँ आएगा मतलब मानचित्रकार, और कैटोग्राफी आएगा मतलब मानचित्र कला, ओके। उसके बाद देखिए अगला वर्ड है हमारा ठीक है। कैटलॉग मतलब होता है पुस्तक सूची, list of books and other articles, okay. अब देखो इसको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं, कैटलॉग मतलब पुस्तक सूची, मतलब बुकों की लिस्ट, ठीक है। समझ लीजिए कि एक जो है जैसे स्कूल में होता है न्यू न्यू सिलेबस मिलता है तो बुकों की पूरी लिस्ट आती है कि हाँ ये ये बुक आपके सिलेबस में चलेंगी, ठीक है, तो पूरी लिस्ट आती है, ठीक है। तो अब जो है बाहर बहुत सारे लोग आते हैं, बहुत सारे लोग आते हैं, मतलब एक क्लास में समझो फिफ्टी बच्चे हैं तो सबके पेरेंट्स जाएंगे ना तो बहुत सारे लोग आते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि अंदर से जिन जो बुक दे रहे थे, ठीक है, सूची दे रहे थे, उन्होंने बोला कितने कैटो मतलब कितने लोग, और लॉग मतलब लोग, ठीक है। तो उन्होंने अंदर से बोला कितने लोग बुकों की सूची सूची देखने आए हैं, ठीक है, कितने लोग, कैटलॉग, कितने लोग बुकों की सूची देखने आए हैं, ठीक है, आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है सेलिबेट। सेलिबेट मतलब होता है ब्रह्मचारी, ठीक है, one who has taken a vow not to have sex, ठीक है। अब वो देखो एक यहाँ पे वर्ड है वो, इसका मतलब होता है जिसने व्रत किया हो, जिसने कसम खाई हो कि हाँ मैं हमेशा ब्रह्मचारी रहूँगा, इस टाइप से, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि यहाँ पे सेलिबेट, ठीक है, सेलिबेट तो सैली को हम लोग सहेली से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है, सहेली, ठीक है, सहेली मतलब फ्रेंड्स, ठीक है, सहेली। और बैट को हम लोग बातें से रिलेट कर सकते हैं, अगर तोड़ के पढ़ें तो उसे हम बातें से रिलेट कर सकते हैं, बातें। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि दो सहेलियां आपस में बातें कर रही होती है कि हमारे वहाँ हमारे गांव में एक बहुत बड़े ब्रह्मचारी साधु महात्मा आए हैं, ठीक है। वो क्या करते हैं, वो जो है लोगों लोगों को देख करके उनका भविष्य बताते हैं, ठीक है, मतलब ऐसे ही करके उन्होंने साधु महात्मा की बहुत तारीफ़ करी कि वो ब्रह्मचारी हैं, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं, सहेली आपस में बातें कर रही थी कि उनके गाँव में कौन आया, वो उनके गाँव में एक ब्रह्मचारी, बहुत ब्रह्मचारी महात्मा हैं, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं। और आज के थर्टी के थर्टी वर्ड्स आपके कंप्लीट हो चुके हैं, मतलब इजीली याद हो गए हों तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और शेयर तो ज़रूर करिएगा क्योंकि व्यूज़ बहुत कम आते हैं, ठीक है, थोड़ा शेयर करिए ताकि मैं भी मोटिवेट हूँ और मैं अच्छी अच्छी वीडियोज़ बना पाऊँ। ओके, तो चलिए कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।